हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके सामने आलू का हलवा बनाने जा रही हूँ। तो इसे बनाने के लिए देखिए कि किस तरह से बनाते हैं। इसे हम किसी भी व्रत में भी बना सकते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। ये मैंने लोहे की कढ़ाई ली है, आप कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं। इसमें हम थोड़ा सा घी डालेंगे, घी को गर्म होने देंगे। अब घी को चारों तरफ कढ़ाई के फैला देंगे, जिससे कि कढ़ाई चिकनी हो जाए और जब हम इसमें आलू डालेंगे तो वो साइड से चिपकेंगे नहीं। अब ये मैंने चार उबले हुए आलू लिए हैं और इनको दरदरा क्रश कर लिया है। हाथों से इसको फोड़ लिया था आलूओं को। अब हम घी में अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे लगातार चलाते हुए भूनेंगे जब तक कि ये बिल्कुल अच्छे से कलर चेंज ना हो जाए, तब तक हम इसे भूनते रहेंगे। आलू को हम कलछी की सहायता से ही क्रश करते रहेंगे और इसे अलट पलट करते हुए भूनते रहेंगे जब तक ये गोल्डन ना हो जाए, इसका अच्छे से कलर चेंज ना हो जाए। आलू को हम मीडियम लो फ्लेम पर भूनेंगे और लगातार चलाते हुए भूनेंगे नीचे तली तक इसे हमें चलाना है, जिससे कि तली में लगे नहीं, और अलट पलट करते हुए भूनेंगे। जितना ज़्यादा भूनेंगे इसका टेस्ट उतना ही ज़्यादा अच्छा आता है। अब इसका थोड़ा कलर चेंज होने लगा है और कढ़ाई में भी लगने लगा है, तो यहाँ पर हम लगातार चलाते हुए नीचे तक चलाएंगे। जिस टाइम कढ़ाई में लगने लगे वहाँ पर हम बिल्कुल लो फ्लेम रखेंगे और लगातार चलाते हुए भूनेंगे। उसके बाद फिर से हम मीडियम फ्लेम से भूनेंगे और जो नीचे लगा हुआ है इसे हम सब खुरच लेंगे, इसे जलने नहीं देंगे। लगातार चलाते हुए इसी तरह से भूनते रहेंगे। जितना ज़्यादा भूनेंगे उतना ही ज़्यादा हलवे में टेस्ट आएगा। जब ये भुन जाएगा तब ये बिल्कुल अच्छे से घी छोड़ देगा। यहाँ पर बिल्कुल मैंने लो फ्लेम रखी हुई है। लो फ्लेम पर इसे हम इसी तरह से भूनेंगे।
आलूओं को भूनते हुए मुझे 20 मिनट हो गई हैं। पाँच मिनट और भूनूँगी। अब हलवे ने काफ़ी आलूओं ने घी छोड़ दिया है। अब हम यहाँ पर चीनी ऐड करेंगे। अपने टेस्ट के हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। मैंने यहाँ पर हाफ़ कप चीनी डाली है। अगर आपको चीनी ज़्यादा पसंद हो तो इसमें थोड़ी सी चीनी और ऐड कर सकते हैं। चीनी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे जिससे कि मेल्ट हो जाए। एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें इलायची पाउडर डाला है। खुशबू के लिए इससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। आलू के हलवे में कभी भी ड्राई फ्रूट नहीं डालते हैं। अगर आपको खाने पसंद हो तो डाल सकते हैं। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इलायची पाउडर और चीनी को। इसमें मैंने हाफ़ कप चीनी डाली थी, बाकी को अलग हटा देंगे। अगर तेज़ खाना पसंद हो तो थोड़ी सी और ऐड कर सकते हैं। अब ये हलवा हमारा बहुत अच्छे से बनकर तैयार हो गया है। इसे बहुत अच्छे से भून लेंगे चीनी के मेल्ट होने तक। इस हलवे को हम शिवरात्रि पे, नवरात्रियों में, जन्माष्टमी पे या फिर त्रयोदशी के व्रत पे कोई भी व्रत हो उसमें खा सकते हैं। या फलियार के व्रत में या फिर सादा व्रत हो, सावन के व्रत में, किसी भी व्रत में हम इसे खा सकते हैं। और जब भी कभी मीठे खाने का मन हो तब भी बना सकते हैं। अब ये इसमें चीनी भी बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है और इलायची पाउडर की भी बहुत अच्छी सी खुशबू आ रही है। ये हलवा हमारा बहुत अच्छे से भुनकर तैयार हो गया है और इसने घी भी छोड़ दिया है। अब हम इसकी गैस बंद कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। Thank you.